हलो फ्रेंट्स फिसे स्वागत एकने वीडियो में इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं किस तरीके से Samsung Galaxy M21 में आप अपने जो Gmail ID को है एक से अधिक Gmail ID को रिमूब कर सकते हैं या भी इवन Samsung के किसी भी डिवाइस में आप कर सकते हैं तो यह कैसे होगा बहुत ही आसानी से कर सकते हैं Samsung के A-series, M-series इन सब में same features आपको देखने को मिलता है तो चलिए जानते हैं सबसे पहले आपको उपन करना है, उपन करने के बाद आपको इस तरीके का इंटरफेस दिखेगा उसके बाद आपको इसको अगर आफ करना है या फिर इनेवल डिसेबल जो भी करना है I mean इसको remove करने के लिए आपको जाना होगा यहाँ पर बहुत सारे option देखने को मिलता है तो यहाँ पर आपको find करना है account, backup, बला option इस पर click करना है click करने के बाद यहाँ पर account का option दिखेगा यहाँ पर आपका जो भी Gmail ID login होगा उस पर click करेंगे और यहाँ से आप remove कर देंगे तो आपका जो Gmail ID है वो remove हो जाएगा मेरे पास एक ही Gmail ID है और यहाँ पर बहुत सारे अगर आपके Gmail ID होए तो बहुत सारे दिखाएंगे और वहाँ से एक ही करके remove कर सकते हैं जिसको रखना चाते हों रख सकते हैं तो गैस कैसा लगा वीडियो प्लीज कमेंट में जूरू बताएगा इसी तरीके से आप अपने वर्ट्सप को भी remove कर सकते हैं यहाँ से देख सकते हैं वर्ट्सप अकाउंट शेरिट अकाउंट यहाँ से जो भी चाहे वो आप remove कर सकते हैं डू गूगल डू अकाउंट इसको भी आप चाहे तो यहाँ से ऐसे करके remove कर सकते हैं फेस्बूक अकाउंट जो भी आप चाहें यहाँ से कर सकते हैं तो गैस कैसा लगा वीडियो प्लीज कमेंट में जूरू बताएगा मैं यहाँ पे share it अकाउंट को remove कर देता हूं क्योंकि मैं यह share it बहुत ही बखवास लगता है चाइनीज है पहे तो इसको हटाना जरूरी है जो कि मैंने हटा दिया है तो इसी तरीके से आप इस्तमाल कर सकते हैं वीडियो पसंदे तो like share and subscribe करना मत पुलिएगा मिलता है नेक्स्ट वीडियो में ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ आपका कोई भी सवाल बबाल हो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं और एक बात और बताना चाहूंगा कि अगर आपको कोई problem है error solution चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी आप follow कर सकते हैं फिर message में भी send कर सकते हैं और message से personally आप contact भी कर सकते हैं मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार